नमस्कार दोस्तों, आज यानी 7 April 2017 का हमारा Prelim Booster News Discussion है, उसमें से देख लेते हैं कौन कौन सी news इंपॉर्टेंट है। जीएसटी के जो बिल्स थे वो अब राज्यसभा में पास कर दिए गए। 29 मार्च को जीएसटी के ये बिल्स जैसे कि सीजीएसटी, आईजीएसटी कंपनसेशन बिल्स और यूटीजीएसटी, इन्हें लोकसभा में पेश किया गया था और कल इन्हें राज्यसभा में पेश कर दिया गया। तो 1 जुलाई से अब जीएसटी इंप्लीमेंट हो जाएगा। तो देखिए जीएसटी पूरे साल का ये बर्निंग टॉपिक रहा पिछले साल और इसलिए प्रीलिम में काफ़ी तरह के क्वेश्चंस इस पे पूछे जा सकते हैं। तो चलिए कुछ क्वेश्चंस पे हम चर्चा करते हैं। सबसे बेसिक क्वेश्चंस तो वो पूछा जा सकता है कि आखिरकार किस टैक्स के लिए है, क्या ये डायरेक्ट टैक्स के लिए है या फिर इनडायरेक्ट टैक्स के लिए है। तो सबसे बेसिक क्वेश्चन है, आप बताइए। देखिए इनडायरेक्ट टैक्स के लिए है ये जो, जो जीएसटी है, goods and service tax. Direct tax वो होते हैं जो किसी भी पर्सन पे लगते हैं तो वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को देते हैं। इनडायरेक्टली टैक्स, जैसे मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे आपको मैं बताऊं तो मैं अगर कोई चीज़ खरीदता हूं किसी दुकानदार से, मान लीजिए कोल्ड ड्रिंक खरीदी मैंने, <clears throat> तो कोल्ड ड्रिंक पे भी मुझे टैक्स चुकाना होगा, लेकिन डायरेक्टली वो टैक्स मैं गवर्नमेंट को नहीं दूंगा। दुकानदार है उस सेल टैक्स की वसूली में से कर लेगा और बाद में दुकानदार उस टैक्स को गवर्नमेंट को देगा। तो गवर्नमेंट इनडायरेक्टली हमसे जो टैक्स लेती है उन टैक्सेस को कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। तो जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्सेस के लिए है, जैसे सेल टैक्स, एक्साइज ड्यूटी, ये सब टैक्स आते हैं इनडायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत में। अब और कौन कौन से क्वेश्चन इसमें बनते हैं जीएसटी में। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो ये बनता है कि देखिए ये कौन कौन से टैक्स सेंट्रल लिस्ट से जीएसटी में आए हैं, सबज्यूम हुए हैं, कौन कौन से टैक्स स्टेट लिस्ट से जो जीएसटी के अंदर में सबज्यूम हुए हैं। तो सेंटर के टैक्स ये थे, central excise duty, additional excise duty, service tax, countervailing duty, additional duty of customs, surcharge, education, secondary higher education cess. तो ये थोड़ा याद रखिएगा। सरचार्ज और सेस में डिफरेंस क्या होता है, दोनों के दोनों सरचार्ज और जो सेस होते हैं टैक्स ऑन टैक्स होते हैं, लेकिन जो सेस जो होता है वो किसी पर्टिकुलर पर्पज के लिए वसूला जाता है। मान लीजिए आज अगर UPSC एस्पायरेंट्स की स्थिति है जो राजेंद्र नगर या मुखर्जी नगर में दयनीय है, तो सरकार इसके लिए कोई टैक्स लगा सकती है, सेस लगा सकती है इस पर, टैक्स ऑन टैक्स, कि राजेंद्र नगर में जो UPSC एस्पायरेंट्स है उनकी सिचुएशन को अपलिफ्ट करने के लिए ये सेस वसूला जाएगा। लेकिन जो सरचार्ज होता है वो किसी पर्टिकुलर पर्पज के लिए नहीं होता, वो सरकार अपनी मर्जी से कहीं भी इस्तेमाल कर सकती है। तो दोनों डिफरेंस हैं, है दोनों की दोनों tax on tax. Tax on tax का क्या मतलब होता है, मान लीजिए सरकार जो इनकम टैक्स लगा रही है उस पर भी एक और टैक्स लगा देगी, तो ये होता है टैक्स ऑन टैक्स। तो एक और जो तीसरा क्वेश्चन बन सकता है जीएसटी पर वो ये बन सकता है कि क्या जो है जीएसटी सोर्स बेस्ड टैक्स है या फिर डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। तो आप बताइए क्या ये सोर्स पे लगाया जाता है या डेस्टिनेशन पे लगाया जाता है। देखिए लॉजिक लगाइए, जीएसटी का मकसद क्या है मेन। जीएसटी का मकसद ही यही है ना कि जब कोई चीज प्रोड्यूस होती है वहां से लेके जहां पर ये बिकती है वहां तक बीच में काफी तरह के टैक्स लग जाते हैं, यानी कास्केडिंग ऑफ टैक्स हो जाता है। तो जीएसटी का मकसद है कि एक ही टैक्स लगाया जाए, तो एक ही टैक्स तो वहीं लग सकता है ना डेस्टिनेशन पे, समझ गए। तो ये सोर्स बेस्ड टैक्स नहीं है, ये डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, तो ये याद रखिएगा। और कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं जीएसटी पे।
जीएसटी पे एक जीएसटी काउंसिल को लेकर भी क्वेश्चन बन सकता है इंपॉर्टेंट। ये जीएसटी काउंसिल जो है ये हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, हमारे संविधान के अंदर में इसे बनाया गया है। तो मेंबर्स के बारे में थोड़ा देख लीजिए। और देखिए एक तिहाई जो वोटिंग पावर होगी वो जो यूनियन मिनिस्टर या ऑफ फाइनेंस होगी या फिर जो स्टेट यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर है वो भी, मतलब दो तरह के हमारे जो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर में जो स्टेट मिनिस्टर है होते हैं ना, उनके पास में भी पावर होगी दोनों मिला के। और दो तिहाई जो पावर होगी वो जितने राज्य हैं उनके फाइनेंस मिनिस्टर्स के पास में होगी। और जो भी डिसीजन लिया जाएगा इसमें अगर तीन चौथाई एक प्रकार से जब मेंबर्स अवेलेबल हो, अगर तीन चौथाई मेंबर्स के एक प्रकार से कंसेंट से जो पास होगा डिसीजन वही मान्य होगा। और कोरम यानी अगर 50% से कम मेंबर्स हैं तो मीटिंग हो ही नहीं सकती जीएसटी काउंसिल की। तो ये तीन चार बातें याद रखिएगा, पावर याद रखिएगा, वन थर्ड सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, to third state finance ministers के पास में, यानी स्टेट गवर्नमेंट के पास में कोई भी डिसीजन पास करने के लिए तीन चौथाई वोटिंग से वो डिसीजन पास करना होगा और मीटिंग होने के लिए कम से कम पचास परसेंट मेंबर्स का होना जरूरी है। चेयरमैन कौन होंगे? हमारे फाइनेंस मिनिस्टर्स के चेयरमैन होंगे। फिलहाल अरुण जेटली हैं तो इसलिए यही चेयरमैन है। तो सारी बातें याद रखिएगा। <clears throat> एक जो देखिए अभी बिल पास किया गया है, काफी सारे बिल्स चर्चा में हैं और एक ये मुद्दा भी सुर्खियों में था कि गवर्नमेंट जो है मनी बिल के तौर पे कई बिल्स को पास कर रही है। तो ये हम डिस्कस कर लेते हैं आखिर का डिफरेंस क्या है राज्यसभा और लोकसभा के बीच में। <coughs> देखिए लोकसभा के पास में ना ज़्यादा पावर्स होती हैं थोड़ी। कौन कौन सी पावर ज़्यादा होती हैं लोकसभा के पास में? लोकसभा के पास में देखिए एक तो मनी बिल जो है वो लोकसभा में पास हो सकता है। राज्यसभा अगर इसका विरोध करे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। चौदह दिनों के अंदर अंदर राज्यसभा को मनी बिल वापस करना पड़ता है। सिर्फ वो डिस्कशन कर सकते हैं, वोटिंग नहीं कर सकते। अगर चौदह दिनों के अंदर राज्यसभा वोटिंग पावर वोट उस पर वापस नहीं देती है रिकमेंडेशन के साथ में या बिना रिकमेंडेशन के साथ में, तो इसे पास माना जाएगा। इवन लोकसभा के स्पीकर ही ये डिसाइड करते हैं क्या ये मनी बिल है या फिर नहीं है। लोकसभा हर पाँच साल के बाद में दोबारा एक प्रकार से गठित की जाती है या फिर बीच में भी हो सकती है अगर डिसॉल्व हो जाए तो, लेकिन राज्यसभा जो है वो एक परमानेंट हाउस है, इसे डिसॉल्व नहीं किया जा सकता। और राज्यसभा के पास में जो दो इंपॉर्टेंट पावर्स अलग से होती है वो ये है कि अलग अगर दो तिहाई वोटिंग से राज्यसभा कोई ऐसा रेजोल्यूशन पास कर दे तो वो एक ऑल इंडिया सर्विस का निर्माण कर सकती है। मान लीजिए एक जुडिशियल सर्विस कोई अभी बनानी है तो दो तिहाई बहुमत से राज्यसभा को एक रेजोल्यूशन पास करना होगा, फिर पार्लियामेंट के पास में पावर आ जाएगी। एक जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट का <coughs> सॉरी वाइस प्रेसिडेंट का अगर इंपीचमेंट करना हो तो राज्यसभा के पास में स्पेशल पावर्स हैं। तो दो चीजें याद रखिएगा, ये दोनों की दोनों, एक तो स्पेशल ऑल इंडिया सर्विस बनाना हो या फिर जो वाइस प्रेसिडेंट का इंपीचमेंट करना हो। बाकी लोकसभा के पास में तो कई पावर्स हैं ही हैं, कई तरह की जो दूसरी पावर्स भी इनके पास में है। अब देखिए क्वेश्चन मैं आपसे पूछूं तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल है पार्लियामेंट के, क्या ये स्टेटमेंट सही है ये गलत है? दूसरी statement, Rajya Sabha gets dissolved every five years, <clears throat> अभी अभी डिस्कस किया है। <coughs> सॉरी, देखिए पहली जो स्टेटमेंट है ना काफी कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है। 2013 में UPSC ने इस पे क्वेश्चन पूछा था। देखिए जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं ना, वो लोकसभा के अकाउंटेबल होते हैं, लोकसभा के रिस्पॉन्सिबल होते हैं, लेकिन पूरी पार्लियामेंट के नहीं होते। तो अगर पार्लियामेंट लिखा आ जाए या फिर राज्यसभा लिखा आ जाए यहाँ पे, तो वो स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। अगर सिर्फ लोकसभा लिखा हुआ है ना यहाँ पे, council of ministers are directly responsible to Lok Sabha, directly accountable to Lok Sabha, वो स्टेटमेंट बिल्कुल सही होगी। अदरवाइज पार्लियामेंट या राज्यसभा है तो वो स्टेटमेंट गलत मानी जाएगी। तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। नीचे का जो स्टेटमेंट है राज्यसभा, ये तो आसान सी स्टेटमेंट है। परमानेंट हाउस है। देखिए वैसे छह साल किसी एक राज्यसभा के मेंबर्स का कार्यकाल हो सकता है, लेकिन हर दो साल के अंदर में एक तिहाई जो मेंबर्स हैं राज्यसभा के वो रिटायर हो जाते हैं। राज्यसभा कभी भी डिसॉल्व नहीं होती। एक और जो मैं आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूं, इसमें इंपॉर्टेंट आपको काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है। अच्छा ये बताइए, ग्राम सभा जो है, ग्राम सभा कितने सालों के बाद डिसॉल्व होती है? ठीक है, ग्राम सभा कभी डिसॉल्व नहीं होती, याद रखिएगा। ग्राम सभा और राज्यसभा एक समान है। ग्राम सभा होती क्या है? ग्राम सभा होती है जो जिनके पास में वोट बना हुआ है गांव में, उनकी एक काउंसिल। आप इसको ग्राम पंचायत से कंफ्यूज मत कीजिएगा, यानी जो ग्राम पंचायत में तो वो आ जाएंगे जो मेंबर्स चुने जाते हैं, सरपंच चुने जाते हैं। ग्राम सभा अलग होती है, ग्राम सभा में तो सिर्फ वो सभी मेंबर्स होते हैं जिनका गांव में वोट होता है, तो ये कभी डिसॉल्व नहीं होती। तो ऐसे ही राज्यसभा के साथ में है। ये देखिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इस पे कितने सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे, पांच छह क्वेश्चन यहाँ पे बन जाएंगे, जीएसटी के हमने क्वेश्चन डिस्कस किए, पांच सात वहां से बन जाएंगे, तो याद रखिएगा इन्हें। <clears throat> अब देखिए, अब जो अवार्ड्स दिए गए हैं कल ही, तो UPSC नाम पे तो फोकस नहीं करती, कभी भी नहीं करती, लेकिन <clears throat> UPSC एक बात पे फोकस करती है, गवर्नमेंट के अवार्ड्स हों तो UPSC उनके बारे में पूछ सकती है, जैसे इसरो के अवार्ड के बारे में पूछा था, और, और जैसे इंदिरा गांधी पीस प्राइज़ के बारे में UPSC ने पूछ लिया था 2015 में। UPSC इस तरह की चीज़ों के बारे में जो अगर मान लीजिए नेशनल फिल्म फेयर अवार्ड्स हैं, जैसे जो प्राइवेट फिल्म फेयर अवार्ड्स नहीं, लेकिन जो नेशनल फिल्मों से रिलेटेड जो अवार्ड्स दिए जाते हैं हमारे इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के द्वारा, ऐसी तरह की चीज़ों के बारे में UPSC पूछ लेती है। तो बस हम थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि जो परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र, ये किस लिए दिए जाते हैं। देखिए युद्ध के दौरान में ये दो डिफरेंस है, इन दोनों को आप क्लासीफाई अलग से कर दीजिए। ये तीन अवार्ड्स हैं, परमवीर, महावीर, वीर और अशोक, कीर्ति और शौर्य, इन तीनों तीनों को अलग कर दीजिए आप। ये तो देखिए हायरार्की में परमवीर जो है वो सबसे ऊपर है। युद्ध के दौरान अगर कोई सैनिक या फिर कोई भी आर्मी से रिलेटेड जो पर्सनल है, ऑफिसर कोई भी हो सकता है, इसमें डिफरेंस नहीं होता। अगर एक प्रकार से अद्भुत और अदम्य साहस का परिचय देता है और इवन अपनी जान पे खेलते हुए अपने बाकी साथियों की रक्षा करता है या फिर काफ़ी बहादुरी दिखाता है, सेल्फ सेक्रीफाइस करता है, तो एक प्रकार इसीलिए जो ये अवार्ड दिया जाता है इस क्षेत्र में वो दिया जाता है। सबसे ऊपर होता है परमवीर चक्र, दूसरे नंबर पे महावीर और तीसरे नंबर पे वीर चक्र। <clears throat> देखिए एग्जाम्पल के तौर पे बताऊं तो देखिए कारगिल में जब युद्ध हुआ था तो वहाँ पे एक प्रकार से जो विक्रम बत्रा थे, कैप्टन विक्रम बत्रा, उनको दिया गया था ये परमवीर चक्र। दूसरे भी थे, संजय सिंह था, और काफ़ी एक प्रकार से इन्होंने सेल्फ सेक्रीफाइस किया था। विक्रम बत्रा के बारे में जो शहीद हुए उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि काफ़ी एक प्रकार से वहाँ पे युद्ध में उन्होंने अपने साथियों की जान बचाई और अपनी जान पे खेलते हुए। तो देखिए <clears throat> उसके बाद में जो अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र हैं, ये इनमें ऊपर वालों के बीच में और नीचे वालों के बीच में डिफरेंस एक ही है, क्योंकि ये ना सिर्फ शांति के दौरान में दिए जाते हैं। जैसे अब युद्ध तो चल नहीं रहा, सिर्फ कारगिल में चल रहा था युद्ध, उसके बाद हमारा कोई युद्ध तो हुआ नहीं भारत का। तो अशोक चक्र और कीर्ति शौर्य शांति के दौरान में अगर सेम तरह का सेक्रीफाइस करें, सेम तरह का एक प्रकार से अपने साथियों की रक्षा करें या फिर सेल्फ सेक्रीफाइस करें शांति के दौरान, बस एक ही डिफरेंस है, ऊपर वाले अवार्ड्स युद्ध के दौरान में, नीचे वाले अवार्ड्स शांति के दौरान में, और वो हायरार्की में भी नीचे होते जाते हैं। सबसे ज़्यादा अगर कोई सेल्फ सेक्रीफाइस करेगा उसके लिए अशोक चक्र दूसरे नंबर पर, कीर्ति तीसरे नंबर पर शौर्य। अब ये क्या है, जो है परम विशिष्ट सेवा मेडल और अति विशिष्ट सेवा मेडल और विशिष्ट सेवा मेडल, ये तो देखिए सिर्फ आप कह सकते हैं कि ऊपर वाले तो एक प्रकार से जो हमारी कॉम्बैट फोर्सेज हैं उनके लिए होते हैं, नीचे वाले तो और भी कोई तरह की युद्ध के दौरान में डिस्टिंग्विश्ड सर्विस या फिर एक्सेप्शनल सर्विस हो किसी और तरह की भी, उनके लिए दिए जाते हैं। तो बस ये थोड़ा थोड़ा आपको पता होना चाहिए, ज़्यादा डिटेल्स में जाने की आवश्यकता है नहीं। <clears throat> आगे का देखिए जो ये है हमारा, अब आज एक जो news है न्यूज़पेपर में, रसिया ने कुडनकुलम में जो पहली, यानी कुडनकुलम में जो हमारा न्यूक्लियर प्लांट बनाया गया था वो रशिया के द्वारा बनाया गया था, और यूनिट वन जो है अब उसका एक प्रकार से पूरी जो ऑपरेशंस है रशिया ने इंडिया को सौंप दिए हैं, बना करके ऑफिशियली सौंप दिए हैं। तो क्वेश्चन इस पे तो नहीं बनता, मतलब खामा खा की डिटेल्स है। क्वेश्चन जिस पे बन सकता है, देखिए न्यूक्लियर से रिलेटेड दो तीन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं। <clears throat> देखिए पहले तो ये है कि एक बार पानी पी ही लेता हूँ, बार बार तंग कर रहा हूँ। देखिए न्यूक्लियर एनर्जी से रिलेटेड तीन फेसेस हमने बना के रखे हैं, हमने अपनी पूरी योजना बना के रखी है। नाइनटीन फिफ्टीज़ में हमने योजना बनाई थी और जो ग्रेट साइंटिस्ट हमारे रहे होमी भाभा, उनके द्वारा ये पूरी स्टेजेस में न्यूक्लियर एनर्जी में अपनी एक प्रकार से ऑटोनॉमी हासिल करने के लिए ये फेजेस के निर्माण किए गए थे। तो देखिए बात यूँ है कि <clears throat> अभी पहला फेज कंप्लीट हो चुका है, सेकंड फेज पे हम हैं। तो क्या है ये थोड़ा थोड़ा फेज के बारे में हम जान लेते हैं। पहले फेज में देखिए प्रेशर्ड हैवी वाटर रिएक्टर का ये फेज है। इसमें शुरू में हम नेचुरल यूरेनियम के सहायता से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेंगे, जो इसकी आउटपुट होगी, इनपुट जो होगी वो नेचुरल यूरेनियम यानी कि यूरेनियम 238 होगी, और जो आउटपुट होगी वो डिप्लीटेड यूरेनियम, जो भी जो यूरेनियम होगा डिप्लीट हो गया हमें आउटपुट में मिलेगा, और प्लूटोनियम, ये दोनों इसकी आउटपुट होगी। अब इन दोनों चीज़ों को और थोरियम को सेकेंड स्टेज में यूज किया जाएगा, जो कि है हमारा फास्ट ब्रीडर रिएक्टर। <coughs> इसका देखिए जो प्लूटोनियम इससे प्रोड्यूस होगा उसको बाद में दोबारा से इनपुट में भी यूज किया जाएगा।
और अब इससे जो आउटपुट में यूरेनियम 233 मिलेगा, तो इस स्टेज से यानी सेकंड स्टेज से जो यूरेनियम 233 मिलेगा उसको थर्ड स्टेज में यूज किया जाएगा, जिसका नाम है यूरेनियम 233 फ्यूल्ड ब्रीडर रिएक्टर्स। अब बात यह है कि थर्ड स्टेज में थोरियम का भी यूज किया जाएगा। हमारे पास में देखिए यूरेनियम तो नहीं है, लेकिन थोरियम के हमारे साउथ इंडिया में जो केरला में कोस्टल है, कोस्ट एरिया है, वहाँ पे थोरियम के हमारे पास में बहुत ज़्यादा भंडार हैं। 25% जो थोरियम है हमारे देश के अंदर में है। अब थोरियम और यहाँ की आउटपुट यानी यूरेनियम 233 से मिला के इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी, और जो यूरेनियम 233 यहाँ की आउटपुट से मिलेगा वो दोबारा से इसमें यूज होगा। काफ़ी कुछ अभी पहली बार जिसने सुना होगा तो समझ में आया होगा। थोड़ा बार बार ये यूरेनियम के नाम है तो एक दो बार आप देखोगे तो समझ में आ जाएगा। एक तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जो स्टेजेस हैं, पहली जो स्टेज है वो प्रेशर्ड हैवी वाटर रिएक्टर की है, दूसरी जो स्टेज है वो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर की है, तीसरी जो स्टेज है फ्यूल्ड ब्रीडर रिएक्टर की है। पहले तो सबसे पहले आप तीनों नाम याद करिएगा। अब देखिए बीच बीच में आप याद मत रखिएगा। सबसे पहले तो पहले क्या दिया ये याद हो, होना चाहिए आपको। सबसे पहली स्टेज में जो नेचुरल यूरेनियम हमें दिया, और एक ये याद होना चाहिए कि दूसरी से सबसे लास्ट की जो स्टेज है, तीसरी स्टेज है, उसमें हम थोरियम का यूज करेंगे। तो ये तीन चार बातें याद रखिएगा। पूरा सेकंड फर्स्ट जो स्टेज है उसकी आउटपुट में क्या आया, या फिर सेकंड स्टेज के आउटपुट में क्या आया, ये सब ना ही याद रहे तो कोई बात नहीं, ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता है नहीं। अब एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि देखिए कई सारे जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं उनका विरोध हुआ, तो कहाँ कहाँ न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं हमारे इंडिया में, पुराने और नए सारे हम डिस्कस कर लेते हैं। रावत भाटा जो है राजस्थान में है, हरियाणा में गोरखपुर में है, नरोरा उत्तर प्रदेश में न्यूक्लियर रिएक्टर है, और यहाँ पे देख लीजिए जो कुडनकुलम है ये तमिलनाडु में है, कलपक्कम जो है वो भी तमिलनाडु में है, कोवाडा जो है न्यूक्लियर रिएक्टर आंध्र प्रदेश में है, और जो वेस्ट बंगाल में हरिपुर है, कैगा कर्नाटका में है, जैतरपुर महाराष्ट्र में है, और उसके बाद में गुजरात में विरडी में भी है, और काकरापुर का गुजरात में है, और बाद में मध्य प्रदेश में भी एक इसका निर्माण हो रहा है, लेकिन नाम यहाँ पे नहीं लिखा हुआ। महाराष्ट्र के तारापुर में भी है। तो बस एक बार देख लेना ये नाम, ताकि ऑप्शंस दिए हों तो आपको याद आ जाए और आंसर अपना गलत ना हो। क्योंकि देखिए जो नए बन रहे हैं ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। नए कौन कौन से हैं, जैसे गोरखपुर हरियाणा में, जैतरपुर जो है वो महाराष्ट्र में है, और जो ये हरिपुर वेस्ट बंगाल में, कोवाडा आंध्र प्रदेश में, खास करके ये चार याद रखिएगा। <clears throat> अगला देखिए जो इशू है वो कॉल ड्रॉप से रिलेटेड है। कॉल ड्रॉप्स होती क्या है, देखिए एक एग्जांपल के साथ हमें डिस्कस करें तो मान लीजिए दो पार्टीज हैं, कौन कौन यहाँ पे first party second party. First party में कौन है, आप मान लीजिए मरुनाल मान लीजिए। सेकंड पार्टी में कौन है, रोमन सैनी मान लीजिए। मान लीजिए मरुनाल ने रोमन सैनी को फ़ोन मिलाया, दोनों आपस में बात कर रहे हैं इकोनॉमी से रिलेटेड। देखिए बात यूँ है कि दोनों में से किसी ने भी कॉल जो है डिस्कनेक्ट नहीं किया, फिर भी जो है आवाज़ आनी बंद हो गई या फिर फ़ोन जो है वो कट गया। यानी कॉल ड्रॉप्स वो होती हैं कि दो पार्टीज जब आपस में बात कर रही हैं लेकिन बिना किसी के कॉल डिस्कनेक्ट किए बिना ही जब फोन कट जाता है किसी टेक्निकल रीजंस के कारण, इस इश्यू को कहते हैं call drop, call drop, call drop. तो देखिए काफ़ी कारण हो सकते हैं इस कॉल ड्रॉप के, कौन कौन से कारण हो सकते हैं यहाँ पे देखिए।
देखिए, एक स्टेट से एक राज्य से दूसरे राज्य में आप जाते हो तो रोमिंग जो है वो लगती है, तो ये कारण हो सकता है। डेड जोन में आप आ जाते हो, कई बार आप लिफ्ट वगैरह में या फिर टनल वगैरह में आ जाते हो, जब भी आपकी कॉल डिस्कनेक्ट हो सकती है। और कई तरह के टावर से रिलेटेड प्रॉब्लम, जैसे कि टावर ऐसी जगह पर जा जाते हो, चले जाते हो आप जहाँ पर टावर की रेंज नहीं आ रही, ट्रांसमिशन में एरर आ रहा है, या फिर टावर के हार्डवेयर में कोई प्रॉब्लम आ गई है, इस तरह की ये तमाम तरह की प्रॉब्लम्स हैं। या फिर कस्टमर्स के हैंडसेट्स में ही प्रॉब्लम है, हैंडसेट जो है वो जो चाइनीज है कोई घटिया क्वालिटी का है, या फिर जो बैटरी है वो नहीं है, ये तो बिल्कुल ही बेसिक्स हो गए, बैटरी खत्म हो जाएगी तो कैसे रेंज आएगी। बस ये है, थोड़े आ, आप रीजंस जो है वो याद रखिएगा, UPSC पूछ सकती है, क्योंकि UPSC आजकल देखिए डायनामिक इश्यूज पे काफ़ी फोकस कर रही है जो किसी बुक्स में नहीं मिलते। तो बार बार बस इन्हीं जो चीज़ें हैं ना जो आमतौर पे न्यूज़पेपर्स में मिलती हैं लेकिन बुक्स में नहीं मिलती। अब कार्ल ड्रॉप्स आपको कोई भी लक्ष्मीकांत या फिर कोई भी दूसरी बुक्स है उसमें नहीं मिलेगा, लेकिन डायनामिक इशू है ये। अब पीआईबी की तरफ बढ़ते हैं। <clears throat> देखिए, एक एमओयू साइन हुआ है, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना एक स्कीम है जिसमें क्या करते हैं, जिसमें एक प्रकार से फंड्स प्रोवाइड करती है राष्ट्रीय कृषि विकास योजना में सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स को एक तरह के इंसेंटिव देती है स्टेट गवर्नमेंट्स को, अगर स्टेट गवर्नमेंट्स अच्छा खासा पैसा इन्वेस्ट करती हैं एग्रीकल्चर की तरफ में और चार परसेंट एग्रीकल्चर ग्रोथ वहां पे राज्यों में रहता है तो इनाम के तौर पे फिर सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा देगी स्टेट गवर्नमेंट्स को। अब किस प्रकार से इन्वेस्टमेंट हो सकती है, देखिए इस सेक्टर में, इस तरह इस सेक्टर में देखिए इस योजना में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना में काफ़ी तरह से पैसा इन्वेस्ट हो सकता है। जैसे अगर एग्रीकल्चर के लिए मैकेनाइजेशन प्रोसेस हो, soil health cards, IPM, market infrastructure, horticulture, ये सारी तमाम तरह की जो चीज़ें हैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो सकती है। एमओयू ये साइन हुआ है, जो जो इन्वेस्टमेंट राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत में होती है उसको जियो टैग किया जाए। तो जियो टैग क्या होता है? जियो टैग ये होता है कि देखिए मान लीजिए मैप में अगर पर्टिकुलर लोकेशन पे किसी फोटो को ऐड कर दिया जाए, कोई और अन्य मल्टीमीडिया चीज़ को ऐड कर दिया जाए ताकि उससे ये पता लग जाए। अब मान लीजिए ये मैप है, कोई भी कोई भी मैप है, ये इंडिया का, साउथ इंडिया का मैप है मान लीजिए, और यहाँ पे देखिए मान लीजिए ये तमिलनाडु है, तो यहाँ पे राष्ट्रीय कृषि विकास योजना का टैगिंग करोगे तो मान लीजिए निचले एरिया में, यहाँ पे कन्याकुमारी में मान लीजिए एक कोई इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया है एग्रीकल्चर से रिलेटेड, तो फोटो ऐड कर देंगे, यहाँ पे एक बहुत बड़ी लैब है और यहाँ पे कोई बहुत बड़ी मंडी है, तो इस तरह से जियो टैग कर देंगे। तो इसी चीज़ को यानी राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया गया है उसको जियो टैग कर दिया जाए ताकि उसको और अच्छे से यूटिलाइज किया जा सके। ये है और कुछ नहीं है। अब एक मॉडल जो है वो है हाइब्रिड एन्युइटी मॉडल। काफ़ी बार आपने इसके बारे में सुना होगा, काफ़ी बेसिक चीज़ हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। कितना हाईवे का निर्माण हुआ है इसके तहत में, ये सब चीज़ें हमें पता होने की आवश्यकता नहीं है, बस पीआईबी में इसकी news थी, लेकिन बेसिक्स मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसमें क्या होता है, मान लीजिए जो हमारी गवर्नमेंट है वो किसी प्राइवेट पार्टी को कोई टेंडर देना चाहती है, तो इस मॉडल में क्या होगा, तो एग्जांपल के तौर पर मान लेते हैं कि गवर्नमेंट ने किसी प्राइवेट पार्टी को कहा कि आपको एक सड़क का निर्माण करना है, तो मान लीजिए इस मॉडल में क्या होगा, अब गवर्नमेंट उस सड़क को बनाने के लिए उस प्राइवेट पार्टी को पहले सबसे पहले तो 40 परसेंट फंड दे देगी, शुरू में ही दे देगी, ताकि कम से कम एक प्रकार से रिस्क ना रहे उस पॉलिटिकल जो प्राइवेट पार्टी है और वो उस सड़क का निर्माण कम से कम स्टार्ट कर दे। तो बाद में क्या होगा, जो 60 परसेंट पैसा है, वैसे तो देखिए 40 परसेंट पैसा है वो भी एक एक बार में गवर्नमेंट नहीं देगी, वो पाँच साल के अंदर अंदर देगी और वो इन्वेस्ट जो इंस्टॉलमेंट्स है उसमें देगी। लेकिन ये हमेशा फ्लेक्सिबल रहता है, कितने इंस्टॉलमेंट्स में देगी और कितने सालों में। कहने का मतलब बस यही है कि 40 परसेंट जो पैसा है पहले जो गवर्नमेंट है वो शुरुआत में दे देगी, जिससे कम से कम जो इंफ्रास्ट्रक्चर का जो प्रोजेक्ट है, इस केस में सड़क जो है वो प्राइवेट पार्टी स्टार्ट कर देगी। अब बचा साठ परसेंट। साठ परसेंट जो पैसा है वो गवर्नमेंट बाद में चुकाएगी जब प्रोजेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। जब वो प्राइवेट पार्टी जो वो प्रोजेक्ट बना लेगी, सड़क बना लेगी, तो बाद में गवर्नमेंट उनको साठ परसेंट पैसा देगी। यानी कि शुरू में चालीस परसेंट जो पैसा है सरकार देगी और बचा हुआ साठ परसेंट जो पैसा है वो उस प्राइवेट पार्टी को अपने हिसाब से मार्केट से लेना होगा और उसके हिसाब से जो प्रोजेक्ट है उसको तैयार करना होगा। तो ये है एक तरह से बीओटी मॉडल और ईपीसी मॉडल का एक प्रकार से मिक्स ही है। बीओटी मतलब build, operate and transfer. Private party build करेगी, ऑपरेट करेगी और ट्रांसफर कर देगी। लेकिन यहां पे देखिए जो मिक्स है, इसलिए मैं कह रहा हूं जो ऑपरेट है, मान लीजिए सड़क बन गई तो जो टोल है उसको जो ऑपरेट करेगा वो करेगा गवर्नमेंट यानी एनएचएआई। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस बनते हैं इसमें से। अब आपको जो कंसेप्ट अगर समझ में आ गया तो मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं। क्वेश्चन सिंपल से UPSC यही पूछेगी कि क्या इसमें एक प्रकार से जो 40 परसेंट जो है वो शुरुआत गवर्नमेंट देगी। तो ये तरह के जो बेसिक क्वेश्चन हमने डिस्कस किया, क्या जो टोल्स हैं वो गवर्नमेंट ऑपरेट करेगी यानी एनएचएआई ऑपरेट करेगी या फिर प्राइवेट कंपनीज ऑपरेट करेंगी। तो तीन चार क्वेश्चन इस पे बेसिक बन जाएंगे। अगला जो है वो इशू है small farmers agriculture business consortium को लेकर, एस एफ ए सी। ये देखिए एक ये क्या काम करता है, जो ऑर्गेनाइजेशन है ये kind of venture capital provide करता है। जो ऐसा कोई भी इंडिविजुअल कोऑपरेटिव सोसाइटी या फिर कोई भी कंपनी अगर एग्रीकल्चर प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज कोई खोलना चाहता है, यहाँ पे अपनी इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, तो एस एफ ए सी इनको वेंचर कैपिटल फंड प्रोवाइड करेगा, ताकि जो एग्रीकल्चर प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज हैं उसमें बढ़ोतरी होए और जो जो किसानों की जो वैल्यूज़ हैं प्रोडक्ट्स की, जो फसलों की वैल्यूज़ हैं उनमें बढ़ोतरी हो। बेनिफिशरी कोई भी हो सकता है, इंडिविजुअल हो सकता है, फार्मर हो सकता है, प्रोड्यूसर ग्रुप्स हो सकता है, पार्टनरशिप प्रॉपर्टी फर्म्स हो सकती हैं। तो इन पे क्वेश्चन बन जाते हैं। अभी UPSC क्या पूछेगी, this scheme is available only to individuals, only to individuals आ जाएगा, बस वहीं हमें एक प्रकार से कॉन्शियस हो जाना है। चलते हैं अगले news की तरफ में। मेरा गांव मेरा गौरव। मेरा गांव मेरा गौरव एक स्कीम चलाई गई थी गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें साइंटिस्ट जो हैं वो जैसे एमपीज या एमएलए जो हैं आजकल एक एक जो गांव है वो अडोप्ट कर रहे हैं, वैसे ही जो साइंटिस्ट हैं अपने एक एक जो गांव है उसको एक प्रकार से अडोप्ट करेंगे और वहां पे कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करने की कोशिश करेंगे किसानों के साथ में, उनको एक तरह से, ताकि जो साइंटिस्ट हैं उनको बेहतर जानकारी दे सकें, टेक्निकल फील्ड से रिलेटेड या जो भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड जानकारी है उनको प्रोवाइड की जा सके। कहने का मतलब यूँ है कि साइंटिस्ट एक एक गाँव अडोप्ट करके वहां पर एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के तरफ में कदम उठाएंगे।
अगला जो देखिए इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो news है वो है हेरिटेज हीरो अवार्ड। देखिए हेरिटेज हीरो अवार्ड ये दिए जाते हैं आईयूसीएन के द्वारा में, और किस लिए दिए जाते हैं? मान लीजिए बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने के लिए कोई बहुत ज़्यादा काम करता है तो उसके लिए ये अवार्ड्स दिए जाते हैं। इस साल असम के जो मानस नेशनल पार्क है, तो ये याद रखिएगा मानस नेशनल पार्क कहाँ है, तो ये असम में है। यहाँ पे एक जो इकोलॉजिस्ट या कंजर्वेशनल एक्टिविस्ट थे जिनका नाम था विभूति लहकर, इन्होंने यह अवार्ड जीता है हेरिटेज हीरो अवार्ड, जो कि आईयूसीएन के द्वारा में दिए जाते हैं। इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया यहाँ पे मानस नेशनल पार्क्स में। वहाँ पे इन्होंने एक प्रकार से ग्रासलैंड्स को सेव करने की तरफ कदम उठाए, फ्लोरा एंड फोना को सेव करने की तरफ कदम उठाए। तो ये छोटा सा आप याद रखिएगा। आगे है डोमेस्टिक आर्म्ड फोर्सेज एक्सरसाइजेज, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। जल राहत एक्सरसाइज आर्मी के द्वारा की गई थी गुवाहाटी में, असम में। किस लिए? फ्लडिंग से निपटने के लिए, बाढ़ से निपटने के लिए। दूसरा जो एक्सरसाइज है वो है प्राकंपना। प्राकंपना <clears throat> क्या होता है हिंदी में, इसका मीनिंग क्या होता है प्राकंपना का? पता नहीं, पता हो तो आप बताइएगा फेसबुक पे क्या होता है इसका मीनिंग, या फिर वेबसाइट पे बताइएगा। देखिए प्राकंपना जो एक्सरसाइज है वो indian नेवी के द्वारा की गई थी विशाखापट्टनम, जो कि आंध्र प्रदेश में है। ये सुपर साइक्लोन से निपटने के लिए, ताकि एक मॉक मॉक एक्सरसाइज थी जो कि नेवी द्वारा की गई थी और ये की गई थी विशाखापट्टनम में। तीसरा जो है ये एक्सरसाइज, तीसरी एक्सरसाइज का नाम है सहायता, यानी हेल्प असिस्टेंस एड। तो ये देखिए ये एक्सरसाइज की गई थी एयरफोर्स के द्वारा भुज गुजरात में, प्राइमरी एक प्रकार से अर्थक्वेक यानी भूकंप से निपटने के लिए इंडिया के वेस्टर्न रीजन में ये एक्सरसाइज की गई थी, और की गई थी किसके द्वारा में? एयरफोर्स के द्वारा में। तो तीनों एक्सरसाइज जल राहत, प्राकंपना और सहायता, तीनों याद रखिएगा। अगले जो एक प्रकार से चीज़ है इन्वायरमेंट का इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल है वो हिमांश से रिलेटेड है। हिमांश देखिए एक रिमोट हाई एल्टीट्यूड स्टेशन जो कि हिमालय में जिसे ओपन किया गया है। हिमांश का मतलब होता है स्लाइस ऑफ आइस। ये एक प्रकार से नेशनल सेंटर फॉर अंटार्कटिक और ओशन रिसर्च द्वारा खोला गया है। वहां पर जाके ग्लेशियर्स की रिसर्च करेगा और देखेगा कि क्लाइमेट चेंज का हमारे ग्लेशियर्स पर किस प्रकार से प्रभाव पड़ रहा है। तो इससे हमें ये पता लग जाएगा कि जो रिवर्स में पानी है वो कम है, ज़्यादा क्यों है, और क्योंकि देखिए नदियाँ तो हिमालय से ही निकलती हैं ना। तो बस ये याद रखिएगा हिमांश है क्या, तो बस ये याद रखिएगा हिमांश जो है high altitude glaciological research station है, और क्या करेगा, क्या इससे फ़ायदा होगा, किसके द्वारा खोला गया है, national centre for Antarctic and ocean research के द्वारा ये खोला गया है, और है कहाँ पे, हिमाचल प्रदेश में है, ये भी आप याद रखिएगा। जो लास्ट जो साइंस एंड टेक की news है वो ये है कि देखिए चाइना का जो सनवे कंपनी है उसने अपना सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर बनाया है जिसका नाम है ताओ लाइट। बस नाम याद रखिएगा ताओ लाइट। और एक जो नीचे जो news है वो यह है ट्राइनेत्रा से रिलेटेड। <clears throat> ट्राईनेत्रा क्या है? ट्राईनेत्रा की फुल फॉर्म तो देखिए बनती है terrain imaging for diesel drivers infrared enhanced optical and radar assisted system. देखिए जो काफ़ी तरह के एक्सीडेंट्स होते हैं ना, वो कई बार तो सर्दियों में जैसे धुंध की वजह से होते हैं। तो ये जो ट्राईनेत्रा है ना, ये रडार का यूज करेगा या फिर हाई रेजुलेशन इमेजेस का यूज करेगा, उसकी सहायता से जो ड्राइवर्स हैं उनकी जो देखने की शक्ति है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी मशीन से। मतलब ऐसे नहीं कि आंखों की शक्ति बढ़ा देंगे ड्राइवर्स की, उनके पास में ऐसे इक्विपमेंट्स मौजूद होंगे जिससे वो दूर तक देख सकेंगे और एक्सीडेंट्स जो हैं वो काफ़ी एक प्रकार से कम हो जाएंगे। तो ये है। और आज क्या करेंगे, <clears throat> आज क्या करेंगे, क्या कहने वाला था मैं, हाँ India year book, India year book मैंने अपने दोस्त को कहा था कि इंडिया ईयर बुक डिस्कस करने के लिए, and he is highly qualified, चार बार उसने मेंस निकाला और इंटरव्यू भी दिया। तो वो आज से शायद शाम तक मैं इंडिया ईयर बुक की डाल दूंगा जो वीडियो है, लेकिन डिस्कस मैं नहीं करूंगा। डिस्कस मैंने अपने दोस्त को कहा है, वो डिस्कस करेगा, अच्छे से डिस्कस करेगा। मैंने उसको बताया था किस प्रकार से डिस्कस करनी चाहिए, तो आप देख लेना। एक काम करना, <coughs> सॉरी, जो इंडिया ईयर बुक की वीडियोज़ है ना, तो बारह वीडियो मैंने उसको डालने के लिए कहा था, तो ऑलमोस्ट वो बारह ही वीडियो डालेगा शायद। तो आपको एक काम करना है, बारह वीडियो देखिए साथ साथ देख लेना, बाद बाद के लिए मत छोड़ना, क्योंकि अभी तो टाइम है, तो सत्तर एक के दिन आसपास अभी पड़े हैं फाइनल एग्जाम को। तो आप साथ के साथ जैसे जैसे पब्लिश होना वैसे वैसे देख लेना, बाद के लिए मत छोड़ना, क्योंकि जैसे जैसे प्रीलिम नज़दीक आएगा बाद में इन चीज़ों के लिए टाइम नहीं बचेगा, अभी टाइम है। तो जितने भी मिनट की वीडियो हो, आधे घंटे की बनेगी या फिर चालीस मिनट की बनेगी, वो साथ साथ देख लेना, काफ़ी फ़ायदा होगा इंडिया ईयर बुक से, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। और जो हमारी डायनामिक नॉलेज है जिसके बारे में आजकल UPSC क्वेश्चन पूछ रहा है, वो क्वेश्चंस, वो जो नॉलेज है वो काफ़ी बढ़ेगी इंडिया ईयर बुक से। ठीक है, तो आज की डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you.